आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आज किसानों, प्रवासी मजदूरों, रेहड़ी पटरी वालों के लिए कई अहम ऐलान किए। उन्होंने 50 लाख रेहड़ी वालों के लिए 5000 करोड़ के स्पेशल क्रेडिट फैसिलिटी का ऐलान किया। इसके तहत शुरुआत में इन्हें वर्किंग कैपिटल के लिए दस हजार रुपये मिलेंगे। शिशु मुद्रा लोन में पचास हजार तक लोन लेने वालों को मॉरिटोरियम के बाद दो फीसदी ब्याज में छूट का फायदा अगले 12 महीने तक मिलेगा। इससे तीन करोड़ लोगों को कुल 1500 करोड़ का फायदा होगा। इसके साथ ही one nation one ration card की योजना पर भी काम होगा और इसे हर राज्य में लागू किया जाएगा। प्रवासी मजदूरों को मुफ्त में भोजन सामग्री के लिए 3500 करोड़ रुपए दिए गए हैं। इससे मजदूरों को 5 केजी गेहूं या चावल और 1 किलोग्राम दाल मिलेगी। साथ ही देश के 3 करोड़ किसान जिन पर करीब 4 लाख करोड़ रुपए का लोन है, उन्होंने उन्हें लोन मॉरेटोरियम पीरियड का फायदा मिला है। इसके अलावा फसली लोन पर भी जो रिपेमेंट की तारीख 1 मार्च से बढ़ाकर 31 मई कर दिया गया है, किसानों को रियायती दर पर 2 लाख करोड़ का लोन दिया जाएगा, जिससे 2.5 करोड़ किसान क्रेडिट कार्ड होल्डर्स को काफी फायदा मिलेगा। केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री anurag thakur ने क्या जानकारी दी, आइए सुनते हैं।
One nation one ration card ये योजना हम लाने वाले हैं और इसके माध्यम से आप देश के किसी कोने में भी किसी भी उचित मूल्य की दुकान से अपना राशन ले सकते हैं, जिसको हम डिपो भी कहते हैं, राशन डिपो भी कहते हैं, ताकि राशन वितरण प्रणाली से जो आपके हिस्से का आप उसको ले पाएं। और इसका अगर देखा जाए तो आज तक टेक्नोलॉजी के उपयोग से, चाहे वो जनधन खाते हो, आधार नंबर हो, मोबाइल हो, इसके माध्यम से पारदर्शिता मोदी सरकार लेकर आई और लाखों करोड़ पिछले कुछ वर्षों में बचाया भी है और वापस गरीबों के उत्थान के लिए लगाया। जो national फूड सिक्योरिटी एक्ट में नहीं आते या जिनको राज्यों का राशन कार्ड नहीं मिल पाता या उसकी बेनिफिशरीज लिस्ट में नहीं है, वो भी इससे वंचित ना रह जाएं। ऐसे 8 करोड़ प्रवासी मजदूरों के लिए 3500 करोड़ रुपए का प्रावधान, यानी कि उनको 5-5 किलो गेहूं या चावल मिलेंगे और साथ में 1 किलो चना, प्रति फैमिली 1 किलो चना और प्रति व्यक्ति 5 किलो गेहूं और चावल भी अगले 2 महीनों तक मिलते रहेंगे। गांव में cooperative bank, rural regional rural bank, इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रहती है और कोऑपरेटिव बैंक और रीजनल रूरल बैंक को मार्च 2020 में नाबार्ड ने 29,500 करोड़ रुपया के रीफाइनेंस का प्रावधान किया है।
ग्रामीण क्षेत्र में आधारभूत ढांचे के विकास के लिए बयालीस सौ करोड़ रुपए का सहयोग रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के माध्यम से राज्यों को ये मार्च में राशि उपलब्ध करवाई गई। कम कीमत वाले किराए वाले, कम किराए वाले ऐसे घर आने वाले समय में मिलेंगे और जिसका प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत इस योजना को लाया जाएगा, जो कि हमारे अब के बने हुए घरों को भी उसमें इंक्लूड कर सकती है, जो सरकार के अभी बने और कुछ जगह खाली होंगे। उद्योगपति अपनी ज़मीन पर बनाना चाहें तो उनको भी इंसेंटिवाइज करके करेंगे ताकि वो भी अपने काम करने वाले मजदूरों के लिए अपनी फैक्ट्री या उसके आसपास रहने की व्यवस्था बनाएँ। तो जहाँ एक और श्रमिक और प्रवासी मजदूरों के साथ साथ रेहड़ी लगाने वाले, पटरी पर सामान बेचने वाले जो हमारे श्रमिक साथी हैं, जो घरों में काम करने वाले भाई बहन हैं, जो ठेला लगाने वाले हैं, इन सबको कोविड 19 के समय इस पिछले दो महीनों में बहुत सारी तकलीफ का सामना करना पड़ा और इनका, इन्होंने बहुत ज़्यादा त्याग भी इसके लिए किया है। और ये पाँच हज़ार करोड़ रुपए की विशेष सुविधा केवल इनके लिए, रेहड़ी ठेला लगाने वाले, पटरी पर सामान बेचने वाले श्रमिक साथी इनके लिए लेकर आए हैं।